Hello everyone, a very warm good afternoon या good evening to all of you. नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है Adda247 के इस मंच पर। मेरा नाम है संस्कृति और मैं आप सभी को UGC NTA NET के लिए पेपर 1 में ICT and paper 2 political science code 02 पढ़ाती हूँ। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, अ, नोटिफिकेशन को आज की इस सेशन में हम कवर करने वाले हैं। तो जितने भी STUDENTS चाहते हैं पीएचडी करना, किसी कारण से अगर आपका NET JRF as of now के लिए क्वालिफाई नहीं हो रहा है, या फिर आप गुजरात राज्य से बिलोंग करते हैं, या फिर आप गुजरात जा कर के और पीएचडी करना चाहते हैं, तो आप सभी क्या कर सकते हैं, गुजरात का जो स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट है, गुजरात SET या GSET जो है, उसका 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है। तो आज देखेंगे, अ, इस सेशन में हम देखेंगे कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, जो, अ, एग्ज़ाम का पैटर्न है वो कैसा होगा, एग्ज़ाम कब होगा। मैम हम गुजरात से नहीं हैं, हम दूसरे राज्यों से हैं, बिहार से हैं, अ, उत्तर प्रदेश से हैं, दिल्ली से हैं, या फिर मध्य प्रदेश से हैं, या भारत के किसी और राज्य से हैं, गुजरात से नहीं है, तो क्या हम भी ALLOWED होंगे? ये भी हम देखेंगे कि क्या दूसरे राज्य के जो STUDENTS हैं वो भी इस, अ, एस, अ, सॉरी, GSET का एग्ज़ाम दे पाएँगे या नहीं दे पाएँगे। तो सारी जानकारी बहुत बढ़िया तरीके से एक एक चीज़ को उठा करके हम कवर करने वाले हैं। जुड़े रहिए बस मेरे साथ। तब तक फटाफट से सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पेन का कलर बदल लिया जाए और यहाँ पे ये देखिए, ये रहा आप सभी के सामने जो नोटिफिकेशन आया है GSET का। ये नोटिफिकेशन है 2023 का। और ये जो SET exam होता है, ठीक है, वो किस लिए होता है? असिस्टेंट प्रोफेसर की एलिजिबिलिटी एज वेल एज इसके साथ ही साथ आपको फिर, अ, कंसर्निंग स्टेट में पीएचडी में एनरोलमेंट में भी आसानी हो जाती है। मेरे कुछ STUDENTS हैं जिनका GSET हुआ है, NET JRF भी हुआ, लेकिन उनका GSET भी हो गया और वो क्या कर रहे हैं, वो गुजरात से पीएचडी कर रहे हैं। तो आप भी पीएचडी कर सकते हैं। सबसे पहली बात जो यहाँ पर देखने वाली है वो ये है कि GSET का GUJARAT SET का जो एग्जाम है वो 26 नवंबर 2023 को होगा, ठीक है। इस चीज़ का सभी बच्चे ध्यान रखेंगे। चलिए अब एक तरफ से सारी चीज़ें कवर करते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है वो आपको आराम से ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। जो पूरा का पूरा नोटिफिकेशन है वो गुजराती में दिया हुआ है, इसके साथ ही साथ इंग्लिश में भी दिया हुआ है, ठीक है। तो हम इंग्लिश वाला वर्जन लगा करके देखेंगे। मेन इंपॉर्टेंट, सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप अप्लाई कब कब कर सकते हो। तो जो अप्लाई करने की डेट है वो 21 अगस्त से शुरू हो चुकी है और जो लास्ट डेट है इस एग्जाम के लिए अप्लाई करने की वो 16 सितंबर होने वाली है। फॉर्म्स जो हैं वो ऑनलाइन ही भरे जाएँगे, याद रखिएगा, ऑफलाइन फॉर्म का कोई प्रावधान नहीं है, ठीक है। तो आप ऑफिशियल जी सेट के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इस बुलेटिन को भी देख सकते हैं और अपना फॉर्म भी वहीं पर भर सकते हैं।
एग्जामिनेशन की डेट जैसा कि इस ब्रोशर के फर्स्ट पेज पर बिल्कुल जो कवर पेज है उस पर लिखा हुआ था कि एग्जामिनेशन की जो डेट है वो 26 नवंबर 2023 जो है वो आयोग ने फिक्स करी है। आपका एग्जामिनेशन की डेट 26 नवंबर होने वाली है। एग्जाम का ड्यूरेशन तीन घंटे होगा, मतलब थ्री आवर्स का आपका एग्जाम है, जिसमें आपके दो पेपर होंगे। एक पेपर होगा पेपर वन जो कि वन आवर का होगा, दूसरा होगा पेपर टू जो कि टू आवर का होने वाला है। ठीक है, तो एक काम करते हैं आप सभी के लिए यहाँ पर मैं छोटा-छोटा सा लिख भी देती हूँ ब्रीफ में, ताकि आपको क्या है कंफ्यूजन ना हो। तो पहली चीज तो क्या है कि 21 अगस्त से लेकर के 21 अगस्त से लेकर के और 19 सितंबर तक आप क्या कर सकते हो, फॉर्म भर सकते हो, करेक्ट। ठीक है, इसके बाद फिर दूसरी बात क्या है, आपका जो पेपर है वो कब है, पेपर की डेट क्या है, 26 नवंबर रखी गई है 2023। ठीक है जी। फिर तीसरी बात क्या है, आपका जो पेपर है वो दो हिस्सों में होने वाला है, पेपर वन एंड पेपर टू। अभी हम बात करेंगे पेपर वन पेपर टू में क्या है। पेपर वन वन आवर का होगा एंड पेपर टू जो है वो टू आवर का होने वाला है। दैट इज टोटल आपका थ्री आवर का एग्जाम है एंड दोनों पेपर जो है वो कंपलसरी है। ठीक है ना, बोथ पेपर्स जो है ध्यान रखिएगा क्या है आपके लिए कंपलसरी होने वाले हैं। दूसरे राज्यों के बच्चों की भी बात करेंगे, एक एक करके क्या करते हैं धीरे धीरे समझते हैं ताकि आपको भी कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई। एग्जामिनेशन का टाइम भी लिखा हुआ है कि फर्स्ट पेपर का टाइम nine thirty to ten ten thirty होगा, सेकेंड पेपर का टाइम ten thirty to twelve thirty होने वाला है। ठीक है, आगे एक छोटी सी एडवाइजरी लिखी हुई है तो पढ़ लीजिएगा कि आपको एग्जामिनेशन के टाइम पर सैनिटाइज़र की बॉटल लेकर के जाना है। इसके साथ ही साथ जो पर्सनल आपकी वाटर बॉटल है जो कि एब्सोल्युटली ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए वो लेकर के जाना है। एडमिट कार्ड वगैरह और ID proof, photos, simple transparent ball pen. अब बॉल पेन का क्या मतलब हो गया कि आपका जो एग्ज़ाम है वो कैसा होने वाला है, ओएमआर शीट पर होने वाला है। ध्यान रखिएगा आपका जो एग्ज़ाम है वो कैसा होगा, आपका एग्ज़ाम होने वाला है ओएमआर शीट पर, मतलब कि आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा। ठीक है जी, ऑफलाइन एग्जाम होने वाला है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या सब बातें हैं। चलिए फिर से ये थोड़ा सा गुजराती वाला सेक्शन है जिसे हम स्किप कर देंगे, हमसे गुजराती नहीं आती है, हमसे अंग्रेजी आती है तो हम अंग्रेजी में देख लेंगे। एग्जामिनेशन की डेट मैंने आप सभी को बता दी और जो क्या है, जो रिजल्ट है, एडमिट कार्ड है, सारी चीज़ें जी सेट की ही ऑफिशियल वेबसाइट पर क्या होंगी, अवेलेबल होंगी। कोई भी आपको पर्सनली डाक के द्वारा कुछ नहीं भेजा जाएगा, सब ऑनलाइन है, फॉर्म ऑनलाइन है, सब कुछ है। आप ऑनलाइन फॉर्म भरिए, ऑनलाइन एडमिट कार्ड निकालिए, प्रिंट आउट निकलवाइए, एग्जाम दीजिए। ठीक है, ई सर्टिफिकेट भी क्या है आपको ऑनलाइन ही डाउनलोड करना है और उसके बाद उसकी आप हार्ड कॉपी निकलवा सकते हो, जैसे नेट जेआरएफ के एग्जाम में होता है बिल्कुल वैसे, कुछ अभी तक अलग नहीं है। ठीक है, जिस भी स्टूडेंट ने, ये बात उन STUDENTS के लिए जिन्होंने एक बार जी सेट दे चुका है, शायद मेरे भी बहुत सारे STUDENTS यहाँ पे बैठे होंगे जिन्होंने जी सेट दे चुका है, तो ध्यान रखिए अगर आपने एक भी बार जी सेट क्या कर चुका है, अगर आपने जी सेट दे रखा है और आपका क्वालिफाई हो चुका है जी सेट, तो दोबारा देने मत पहुंच जाइएगा भौकाल के चक्कर में कि चलो दोबारा से जी सेट दे दें, क्योंकि अगर आप एक बार जी सेट में क्वालिफाइड हो और अगर आप दोबारा एग्जाम देते हो और अगर पता चल जाता है पूरी इन्वेस्टिगेशन में कि आपने ऐसा किया है, तो आप पर कड़ी कार्यवाही होगी। ठीक है जी, करेक्ट। अब देखो दूसरे राज्य के जो STUDENTS हैं वो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, बस इतना है कि अगर आप दूसरे राज्य में आ, किसी रिजर्वेशन कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, एससी कैटेगरी के अंदर अंतर्गत, एसटी कैटेगरी के अंतर्गत, गुजरात में आपको जनरल की तरह ट्रीट किया जाएगा, कट ऑफ आपकी जनरल कैटेगरी के हिसाब से बनेगी। तो आप एग्जाम बिल्कुल दे सकते हैं अगर आप अदर राज्य के हैं तो भी, बस फर्क इतना है कि आपको गुजरात में जाकर के जनरल की तरह ट्रीट किया जाएगा, वहां पे आपका रिजर्वेशन एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, तो कुल मिला के अच्छा खासा मौका है अदर स्टूडेंट, अदर स्टेट के STUDENTS के लिए। क्या करिए, ध्यान रखिए कि अदर स्टेट के STUDENTS को भी क्या है, अलाउ है, आप एग्जाम क्या कर सकते हैं, आप एग्जाम दे सकते हैं। ठीक है ना जी, तो अच्छा खासा मौका है, आप इस मौके को जाने मत दीजिए। ठीक है, आप इस मौके को जाने कतई मत दीजिएगा। ध्यान रखिए, आप क्या कर सकते हैं, आप एग्जाम दे सकते हैं अगर आप यूपी के हैं, बिहार के हैं, कहीं के भी अदर स्टेट, गुजरात को छोड़ के किसी और स्टेट के भी हैं, आप ये जी सेट का एग्जाम बिल्कुल दे सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या नोटिफिकेशन में बात है। अब देखो, आपको थोड़ा सा मुझे ये दिखाना है कि आप जिस भी सब्जेक्ट के हैं, मतलब आपका पोस्ट ग्रेजुएशन का जो भी सब्जेक्ट है, आपको आपका क्वेश्चन पेपर और डिग्री कौन सी जरूरी है। ठीक है, कौन कौन सी डिग्री एप्लीकेबल होंगी, और इसके साथ ही इस एग्जाम में अपीयर होने के लिए, जैसे हिंदी से अगर आप एग्जाम दे रहे हो तो आपके पास एमए हिंदी होना चाहिए, राजनीति विज्ञान से दे रहे हो तो राजनीति विज्ञान में एमए होना चाहिए, बिल्कुल वैसे ही। लेकिन इसके साथ ही साथ जो मीडियम होगा क्वेश्चन पेपर का, उसमें एक तो भाषा इंग्लिश होगी बिल्कुल ऑफ कोर्स, लेकिन क्योंकि गुजरात में गुजराती बोली जाती है तो दूसरा ऑप्शन गुजराती है। ठीक है, अब इस पर लड़ाई झगड़ा बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि गुजरात में गुजराती बोली जाती है। तो एक मीडियम है गुजराती, दूसरा है अंग्रेजी। अब चूंकि अगर अदर स्टेट का स्टूडेंट है उसे गुजराती नहीं आती है, आप इंग्लिश में अटेम्प्ट कर लीजिए एग्जाम। अगर अब आपको अंग्रेजी भी नहीं आती है तो कोशिश करिए कि थोड़ा पढ़ लीजिए और फिर एग्जाम दीजिए। लेकिन ध्यान रखिए जितने भी लैंग्वेज के पेपर है उनको छोड़ करके, कॉमन सेंस है कि अब हिंदी का पेपर अंग्रेजी में तो नहीं आएगा, ठीक है, करेक्ट। तो लैंग्वेज पेपर्स को छोड़ करके जितने भी आर्ट्स के पेपर हैं उसका माध्यम या तो गुजराती होगा या अंग्रेजी होगा, दोनों माध्यम होंगे। आप जिस भी माध्यम में कंफर्टेबल है एग्जाम दे दीजिए। कोई तीसरे माध्यम में कंफर्टेबल है फिर तो थोड़ा सा विचार करिए कि आप अप्लाई करना है आपको कि नहीं करना है, ठीक है, करेक्ट। साइंस के जो STUDENTS हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसा हो सकता है फिजिक्स के, मैथमेटिक्स के, केमिस्ट्री के ये, ये नोटिफिकेशन के बारे में जो सेशन है वो देख रहे हैं। साइंस के STUDENTS का पेपर केवल और केवल इंग्लिश में आएगा, ठीक है। तीन बातें मैंने आपको बता दी कि पहली चीज़ कि आपका जो आपका लिटरेचर का लैंग्वेज का सब्जेक्ट है, ठीक है, वो तो अपनी ही भाषा में आएगा, जिस भी भाषा का पेपर है, उर्दू का है तो उर्दू में आएगा। आर्ट्स के जो सब्जेक्ट है वो गुजराती में आएगा पेपर या फिर इंग्लिश में, इन दोनों में से आप किसी भी लैंग्वेज में क्या कर सकते हो, पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो। और साइंस का जो पेपर आएगा है ना, साइंस का नेचुरल साइंसेस से रिलेटेड जो भी पेपर है, नेचुरल साइंसेस से रिलेटेड जो भी पेपर टू के सब्जेक्ट हैं वो सभी क्या है, वो केवल इंग्लिश में आएँगे, वहाँ पे आपको गुजराती का भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है, करेक्ट। आगे देख लीजिए, अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी सीट्स निकलती हैं गुजरात में, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, बहुत अच्छी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ भी है, तो आई वुड सजेस्ट यू कि ध्यान से एकदम क्या करिएगा, इस एग्ज़ाम का फॉर्म भर दीजिए। इसके बाद अब बैंक के चार्जेस वगैरह और कई सारी चार्जेस हैं, तो जनरल कैटेगरी और जनरल ई डब्ल्यू एस और जो नॉन क्रीमी लेयर ओ बी सी के होते हैं और ये सारी चीज़ों के लिए क्या है, जो फॉर्म है उसका नौ, चार्ज कितना है, नौ सौ रुपये। तो फॉर्म का जो प्राइस है कि आपको कितने पैसे दे करके फॉर्म भरना है, तो नौ सौ रुपये है जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। और इसके साथ ही साथ जो you know Gujarat राज्य के रिजर्व कैटेगरी होंगे उनके लिए फिर सेवन हंड्रेड चार्ज है एंड पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के लोगों के लिए हंड्रेड रुपीज़ चार्ज होने वाला है फॉर्म का, ठीक है, करेक्ट। चलिए आगे देख लेते हैं और क्या बातें हैं इस नोटिफिकेशन में और हमें और क्या बातें रखनी है। मैं यहाँ पे एक बार लिख दूँ फीस के बारे में भी, ठीक है। मैं सारी चीज़ें इसलिए लिख दे रही हूँ कि बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, बीच-बीच में पूछते हैं। इस पूरे सेशन को देख लीजिए, ठीक है, आपको बहुत कुछ समझ में एक बार में आ जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आप तोड़ तोड़ के पढ़ रहे हैं, दाएं बाएं करके पढ़ रहे हैं तो माफ़ करिएगा, फिर चीज़ें मुश्किल हैं, ठीक है, करेक्ट। जनरल कैटेगरी के लिए नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है वो फॉर्म की फीस होने वाली है, ठीक है जी। नेक्स्ट और क्या देख सकते हैं हम, और क्या बातें हैं इस फॉर्म में जो हमारे काम की है, चलिए देखते हैं। हाँ जी, आपके लिए क्या है, जो क्वालिफिकेशन है वो ये होनी चाहिए कि या तो आप मास्टर्स, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन पास आउट है, ठीक है, आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन है आप पोस्ट ग्रेजुएशन पास आउट हो या फिर आपका फाइनल ईयर चल रहा है। अगर आप एमए के फर्स्ट ईयर में हो ये एग्जाम नहीं दे सकते, ध्यान से सुन लो, अगर आप एमए के फर्स्ट ईयर में हो जी सेट नहीं दे सकते, एमए सेकेंड ईयर में हो जी सेट दे सकते हो, एमए हो चुका है जी सेट दे सकते हो, ठीक है, करेक्ट। तो आप क्या है, आप जी सेट केवल MA final year, MA final and एमए कंप्लीट जिन बच्चों का हो चुका है केवल वही लोग क्या कर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है जी, करेक्ट। एक ये बात भी याद रखिएगा। तो नेट जेआरएफ में क्या है, फर्स्ट ईयर में भी हम दे पाते हैं, लेकिन अगर आप GUJARAT SET की बात करो तो केवल फाइनल ईयर एमए के STUDENTS या मास्टर्स के STUDENTS या फिर जिनका पूरा मास्टर्स कंप्लीट हो गया, डिग्री वगैरह मिल गई है, केवल यही लोग क्या कर पाएंगे, एग्जाम दे पाएंगे। अब अगर आपका मास्टर्स कंप्लीट हो गया तो कम से कम आपको आपके मास्टर्स में पचपन प्रतिशत भी ज़रूरी है। अगर आपके इक्यावन बावन तिरपन प्रतिशत है तो आप जी सेट में अपीयर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। और जिनका फाइनल ईयर है तो फाइनल ईयर के होने के बाद पचपन प्रतिशत कम से कम अपने मास्टर्स में लाना ज़रूरी है, वरना आपका जी सेट कैंसिल हो जाएगा, करेक्ट। फिर इसी के हिसाब से और भी सारे क्राइटेरिया दिए गए हैं, आप सभी चाहें तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। STUDENTS का जिस भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन हुआ है वो उसी सब्जेक्ट से जी सेट का फॉर्म भरेगा। बहुत सारी क्वेरी आती है, मैडम मेरा जो बीए है वो हिस्ट्री से हुआ है और उसके बाद फिर मेरा जो एमए है वो मैंने ज्योग्राफी से कर लिया, एमए जो है मेरा वो मैंने हिंदी से कर लिया। तो यहाँ पे आयोग आपको यही कह, कह रहा है कि आपका पोस्ट ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट से है, जिस भी सब्जेक्ट से, चार सब्जेक्ट से है, तो भैया जिस दिन एक दिन पेपर होना है, आपको लगता है कि जिस सब्जेक्ट से आपको फॉर्म भरना है उससे भर लीजिए, क्योंकि पेपर का टाइम डेट सारी चीज़ें एक ही है और आप एक ही पेपर दे सकते हैं, करेक्ट, ठीक है। तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट से है उसी सब्जेक्ट से केवल आप एग्जाम के लिए अपीयर होगे। ऐसा नहीं है कि अब बीए वाला समझ लिया, नहीं, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट ही मान्य होगा, उसी सब्जेक्ट से आप जी सेट का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है जी। चलिए आगे देखिए और क्या बातें हैं। एज लिमिट की अगर आप बात करो तो कोई भी एज लिमिट नहीं है, ठीक है, कोई भी क्या है एज लिमिट नहीं है, ध्यान रखिएगा, नो एज लिमिट, ठीक है जी, नो एज लिमिट है। परीक्षा के पैटर्न की बात कर लेते हैं अब, है ना। परीक्षा के पैटर्न की अगर आप बात करो तो हमने थोड़ा सा डिस्कशन कर ही लिया है, लेकिन फिर से कर लेते हैं कि इस पूरे एग्जाम में दो पेपर होंगे, paper one, paper two. Paper one जो है वो एक घंटे का होगा, पेपर टू जो है वो दो घंटे का होगा। पेपर वन में पचास क्वेश्चन आएंगे, पेपर टू में सौ क्वेश्चंस आने वाले हैं और हर क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो टू मार्क्स होने वाला है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। बिल्कुल UGC NET की तरह यहाँ पर क्या कर दिया है, पैटर्न बना दिया है। अगर आप पैटर्न की बात करने वाले हैं, ठीक है ना, अगर आपको सेशन ज़रा सा भी अच्छा लग रहा है और क्लैरिटी मिल रही है तो प्लीज़ इस सेशन को अपने मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर करिए और लाइक जल्दी जल्दी से कर दीजिए। और हाँ, ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल UGC NET Adda247 को अब भी के अब भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप पैटर्न की बात करेंगे तो पैटर्न में क्या है, पेपर वन है एंड फिर क्या है, पेपर टू है, ठीक है, करेक्ट, ओके। यहाँ पे आपकी ओ एम आर शीट वाला एग्जाम होने वाला है, विच मीन्स कि आपका ऑफलाइन एग्जाम है, ठीक है जी, करेक्ट। आपको अपना पेन लेकर के जाना है। पेपर वन में पचास क्वेश्चन है, पेपर टू में हंड्रेड क्वेश्चन है, टू मार्क्स ईच है, ठीक है, टू मार्क्स ईच है दोनों पेपर में मिला करके, विच मीन्स कि डेढ़ सौ क्वेश्चन और तीन सौ नंबर के। इसके साथ ही साथ नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है ना। नो नेगेटिव मार्किंग का मतलब क्या हुआ कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आपने प्रश्न गलत कर दिया तो आपको ज़ीरो मिलेगा, प्रश्न नहीं किया तो आपको ज़ीरो मिलेगा, और अगर प्रश्न सही किया तो आपको दो नंबर मिल जाने वाले हैं। सिलेबस की अगर हम बात करें तो बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो आपका नेट जेआरएफ का सिलेबस होता है, सीएसआईआर या यूजीसी एनटीए नेट, आपका जो पेपर है वो जिस भी कैटेगरी में आता है, अगर साइंस वाला है तो सीएसआईआर, आर्ट्स कॉमर्स वाला है तो यूजीसी एनटीए नेट, ठीक है। तो नेट के जैसा ही आपका सिलेबस होने वाला है। पेपर वन में बिल्कुल सेम वही कॉम्प्रिहेंशन हो गया, रीजनिंग एबिलिटी हो गया, है ना, ये सारी चीज़ें, टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड, ये सारी चीज़ें पेपर वन में आपके पूछी जाएंगी। और पेपर टू में बिल्कुल वैसे ही आपका क्या है, पेपर टू में आपका आ, जो आपका सब्जेक्ट होता है, ठीक है, जो आपका सब्जेक्ट होता है उसके बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है जी, करेक्ट, ओके। क्वेश्चन पेपर की लैंग्वेज के बारे में मैंने बता दिया कि गुजराती और इंग्लिश में होने वाला है, एक्सेप्ट कौन कौन से साइंस के सब्जेक्ट को छोड़ के, क्योंकि साइंस वाले सब्जेक्ट का पेपर होगा केवल अंग्रेजी में, और लैंग्वेज वाले सब्जेक्ट्स को छोड़ के, क्योंकि लैंग्वेज वालों का पेपर होगा उनकी अपनी रिस्पेक्टिव भाषा में। बचे कौन से सब्जेक्ट? आर्ट्स और कॉमर्स के। तो आर्ट्स और कॉमर्स के सब्जेक्ट जो हैं वो गुजराती और अंग्रेजी दोनों माध्यम में कंडक्ट होंगे। आपको जो भाषा समझ आती है उसके हिसाब से कर लीजिए, ठीक है। ओएमआर शीट रहेगी और क्या है, नो नेगेटिव मार्किंग होगी, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। दोनों के दोनों पेपर क्या है, कंपलसरी है। अगर एक बच्चा पेपर वन देता है, पेपर टू नहीं देता, पेपर टू देता है, पेपर वन नहीं देता, तो उसमें क्या होगा, उसका एग्जाम रद्द हो जाएगा, ठीक है जी, करेक्ट। अब कुछ और भी बातें लिखी हुई हैं जो अलग अलग चीज़ों के बारे में। सिलेबस के लिए देखो साफ साफ लिखा है, syllabus for G SET examination will be the same as UGC या फिर सीएसआईआर नेट। आपका एग्जाम जिसके अंतर्गत भी है, सीएसआईआर के अंतर्गत है तो वो सिलेबस होगा, नेट एनटीए के अंतर्गत है वो सिलेबस होगा। मतलब जी सेट का एग्जाम जो है वो नेट के सिलेबस की तरह ही है, ठीक है। जी सेट का जो एग्जाम होने वाला है उसमें सिलेबस जो है वो नेट का ही सिलेबस है। अब वो चाहे सीएसआईआर वाला नेट हो, चाहे वो क्या हो, चाहे वो नेट एनटीए वाला नेट हो, ठीक है जी। और आगे देख लेते हैं और क्या बातें हैं, और कुछ बातें नहीं है। इसके बाद फिर वही आप सभी के लिए किस तरीके से आप फॉर्म भर सकते हैं, किस तरीके से सिलेक्शन प्रोसेस है, सिक्स परसेंट का क्या कैसा हिसाब किताब रहेगा, ये सब कुछ खास जानने वाली बातें नहीं है। मेन आपको फॉर्म, एलिजिबिलिटी, मीडियम, ये सारी बातें जाननी थी जो कि मैंने आपको बता दी। और याद रखिए क्योंकि ये राज्य स्पेसिफिक एक क्या है एग्जाम होने वाला है, तो आपका सेंटर केवल और केवल गुजरात ही जाएगा, ठीक है। क्योंकि आप GUJARAT SET का फॉर्म भर रहे हो तो गुजरात में कहीं भी आपको सेंटर भेजेगा, तो इस चीज़ के लिए भी मेंटली प्रिपेयर प्लीज़ रहिएगा कि आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है अच्छा खासा, ठीक है। अब मैं यहाँ डरा नहीं रही हूँ, लेकिन मैं बस आपको मेंटली प्रिपेयर्ड रख रही हूँ, ठीक है।
आपका जो एडमिट कार्ड है वो GUJARAT SET की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट, उस पर सात दिन पहले लगभग क्या हो जाएगा, अपलोड कर दिया जाएगा और कोई भी पोस्ट वोस्ट के द्वारा चीज़ें नहीं भेजी जाएंगी। समझ लीजिए सारी चीज़ें ऑनलाइन है एक्सेप्ट जिस दिन आपका एग्जाम है उस दिन। एग्जाम बस OMR sheet वाला है, बाकी आपको फॉर्म भरना है, फीस देना है, एडमिट कार्ड चाहिए, सर्टिफिकेट आएगा, सारी चीज़ें जो कुछ भी होगा ऑफिशियल वेबसाइट GUJARAT SET की जो है उसके माध्यम से ही होने वाला है। तो I hope that's all. ये सारी हो गई आपकी सारी की सारी इंपॉर्टेंट बातें जो कि आपके GUJARAT SET से रिलेटेड है। और इसमें बार बार लिखा हुआ है कि कृपा करके अपना जो क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको आप सभी भी, हालांकि मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको सारी चीज़ें बताऊं, लेकिन फिर भी कैसी फ़ोटोग्राफ आपको क्या करनी है, अपलोड करनी है, थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है कि नहीं, साइन अपलोड करने है कि नहीं, सारी चीज़ें एक बार पढ़ लीजिएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो आपके GUJARAT SET के ऑफिशियल वेबसाइट पर दी हुई है और अगर आप बोलोगे तो मैं अपने टेलीग्राम जिसका कि नाम है संस्कृति जैन ऑफिशियल, वहाँ पर भी इस नोटिफिकेशन को शेयर कर दूंगी। अब अगर आपको और भी कोई स्पेसिफिक डाउट है इस एग्जाम से रिलेटेड तो आप क्या कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो कि मैम मुझे अभी भी जी सेट के बारे में ये ऐसा फलाना डाउट है, इस डाउट को क्लियर कर दीजिए। हालांकि I tried my best कि आप सभी के सारे डाउट्स एज वेल एज ये जो पूरी जी सेट की नोटिफिकेशन है उसे एक बार में कंसाइज मैनर में येट डिटेल्ड तरीके से क्या किया जा सके, थोड़ा सा आप सभी तक पहुंचाया जा सके। उम्मीद और आशा है कि आप सभी को मेरी ये कोशिश बहुत अच्छी लगी होगी। मैं दोबारा से आपको चीज़ें दिखा दूं कि GUJARAT SET का जो फॉर्म आया है उसमें हमने एग्ज़ाम की डेट डिस्कस करी, एग्ज़ाम का पैटर्न डिस्कस किया है, नेगेटिव मार्किंग डिस्कस करी है, मीडियम डिस्कस किया है, अदर स्टेट्स के स्टूडेंट ALLOWED हैं इस बारे में भी हमने डिस्कशन किया हुआ है, सिलेबस के बारे में डिस्कशन है, फीस के बारे में डिस्कशन है, एज के बारे में डिस्कशन है एंड अदर चीज़ों के बारे में भी डिस्कशन है। तो I hope you all liked and enjoyed this session. अगर आप सभी को इस सेशन बढ़िया लगा या फिर आप धोखे से इस सेशन पर आ गए हैं और आपको लगता है कि भाई आ, क्या होना चाहिए, हमारे दोस्त या हमारे रिलेटिव जो हैं वो पीएचडी के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ट्राई कर रहे हैं और उनके लिए ये जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनके साथ भी इस सेशन को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। एक बहुत सुनहरा मौका है आप सभी के पास असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का, अपने पीएचडी करने के सपने को पूरा करने का। अभी के लिए दीजिए इजाज़त। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, देश की सेवा करते रहिए, मानवता की सेवा करते रहिए। लेकिन जाने से पहले एक बहुत छोटी सी बात कि अगर आप सभी भी नेट JRF या फिर स्टेट का किसी भी राज्य का SET state eligibility exam या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का सपना देखते हैं और आप सभी को लगता है कि एक वो लैक ऑफ गाइडेंस है, लैक ऑफ मेंटोरशिप है, आप एनरोल कर सकते हैं हमारे कोर्सेज में, क्योंकि हमारे जो कोर्सेज हैं वो आपको बेस्ट कंटेंट दे रहे हैं अफोर्डेबल कॉस्ट पर विथ बेस्ट फैकल्टी और आपका इंश्योर होगा नेट JRF, ठीक है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Adda247 पर जा कर के इन कोर्सेज़ के बारे में आराम से एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये देखिए Adda247 की ये रही ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे चले जाइए, ऑल कोर्सेज वाले सेक्शन को क्या करिए, सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, और यहाँ पे यूजीसी को सेलेक्ट कर लीजिए। ढेर सारे आपके जो पेपर्स हैं वो हम यहाँ पर आपको इंक्लूड कर रहे हैं, आप सभी के लिए मुहैया करवा रहे हैं। फिर वो चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे education, history, commerce, Hindi, political science, English, home science, management, Sanskrit, education जैसे बहुत सारे क्या हैं आप सभी के लिए कोर्सेज अवेलेबल हैं। बेस्ट फैकल्टी बहुत बढ़िया पढ़ा रही है, बायलिंगुअल कंटेंट है, हिंदी अंग्रेजी दोनों में पढ़ाया जाता है, लाइव क्लासेस हैं, टेस्ट सीरीज़ हैं, पीडीएफ है, कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है और इसके साथ ही साथ डाउट सेशन जैसे वन टू वन इंटरेक्शन जैसे और भी ढेर सारे फीचर्स हैं। बहुत अफोर्डेबल कॉस्ट पर है, आप सभी जाके ये सब कुछ पता कर सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा, आप जो भी कोर्स अवेल करें, आप जो भी कोर्स खरीदें उसमें ये कोड ज़रूर लगा लीजिएगा, इससे आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। जो भी डिस्काउंट चल रहा होगा उससे भी ज़्यादा बढ़ करके आपको सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है वाई सेवन नाइन टू। इसे कूपन कोड की जगह इसे लगा लीजिएगा, आपके पैसे सेव हो जाएंगे और उस पैसे को कृपा करके अपने, अ, पढ़ाई लिखाई में, है ना, अपने फॉर्म वगैरह में ज़रूर यूज़ कर लीजिएगा। Thank you so much for watching. जाने से पहले फिर से एक बार कह दूं कि अगर आप ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट चाहते हैं तो हमारे चैनल UGC NET Adda247 को सब्सक्राइब करना मत भूलें और नोटिफिकेशन वाला बेल ऑन, बेल, बेल जो है उसे ऑन कर लें ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना करें। इसके साथ ही साथ at last I would request you all कि प्लीज़ इस, अ, सेशन को अपना प्यार दें, अपना समर्थन दें, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कोई भी आपको डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। मैं बिल्कुल ऐसे ही वीडियोस आप सभी के लिए बना रही हूँ और बनाती रहूँगी, ये मेरा प्रॉमिस है। मेरी नज़र हमेशा क्योंकि कमेंट सेक्शन पर होती है, तो if you have any doubt write down in the comment section. Thank you so much for watching.